असलाव लेकुम जी कैसे आप सब अमीत कहती हूं सब हैरिय से होगे अला ताल आप सबको अपने हिपसों इमार में रखें तो जैसा कि सर्दियों का अगास हो चुका है और सर्दियों में खाय जाने वाल इहारी की मोस्ट फेवरेट अलसी की पिनिया हाजिर है जिसकी मैं आज आपको complete और perfect recipe बताऊंगी जिसको देखने के बाद आपको अलसी की पिनिया बनारेगी कोई और recipe देखने की जुरूरत नहीं पड़ेगी तो सबसे पहले हमने क्या करना है अलसी लेने लिए ठीक है ये अलसी इस फर्म में होती है उसके बीज होते है इसको हमने ड्राय रोस्ट करना है ठीक है एक किलो अलसी हमने ले लिए और इसको हम ड्राय रोस्ट करनेगे आप इसको कितना रोस्ट करना है जब आप इसको रोस क्योंकि अगर आप इसको ज्यादा फूलेंगे न तो फिर इसमें करवाहट पैदा हो जाएगी तो इसका जो कलर है वो आपने ज्यादा ब्राउन नहीं करना ठीक है आपने तक्रीपर इसको 5-6 मिट फूल लेना ठीक है लो टो मीडियो फ्लेम पे उसके बाद आपने इसको ग् ठीक है आटे वाली जाली में आपने इसको च्छल ले अच्छे से अगर कोई मोटा रहा जाता है जरा तो उसको दबारा से आप ग्रेंट कर लें यह हमने अलसी जो है वो राड़ी कर लिया तो इस पहले हमने क्या किया था जो चने होते है न एक तो चने होते हैं भूले बगार छिलके के चने होते हैं वो हमने चने लेने है और उन चनु को आपने ग्रेंट कर लेना है और से वो ही प्रॉसेस करना है आपने उनको अच्छे से जो है वो च्छल लेना ठीक है वो ही मोटी जाली में आपने इसको च्छल लेना है सही है मोटी जाली में इसको च्छल तो यह हमारे पास 1 kg चने थे छिलके के बगायर वाले भूने होई ठीक है एक कलो ऐसी का पौउडर उब जो बना लिया था वह इसमें एट करती है और यह मेरे पास कमर काशा ठीक है आप इसको लाल मून्द मी कहती है कमर काशा यह मेरे पास आदवाओ इसको में अच्छे से साफ कर लिया था वाश करके दूब में सुकाया उसके बाद इसको ग्रेट कर लेना और इसको ग्रेट करने के बाद आपने बारिक जाली में चान लग ठीक है? तो ये अगर आप को जोड़ों का दर्द है आपकी बैक में पेर है तो जो कवरकरस है उसके लिए सबसे बेस्ट है इसके अलावा भी बहुत से हमराँ का जो है न activglation ए से इलाज होता है कवरकरस तो सर्दिया वह वह वाहिद ऐसा मौस्ब होता है जिसमें आप अपने किसी भी जो भी आपको मसला है आपके जॉइन पेंड है, आपको सूसी रहती है, तो उस सब का आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं, यह इन चीजों के जरीए ठीक है, तो इसके बाद हमने गूद ले लिया, गूद को हमने तकरीबन चार टेबर स्पून देसी घी में इस तरीके से फ्राई का ले रहे, तो गूद इस तरीके से फ चॉप करना दर्दरासा, यहां पर एक पाव देसी घी लेना है और उसमें हमने यह जो आप कहते है ना, इसको मखाने कह लेते हैं, ठीक है, इसको आपने क्या करना है, कि इनको आपने अच्छे से फ्राई करना है, जैसे जैसे यह फ्राई होते चाहेंगे, यह अपने और में ग्रैंड करना है, धर्दरा पीसना है, बिल्कुल बारिक नहीं पीसना, उसके बाद अगेर फोर टेबल्स पर हमने देसी घी लिया है, और उसमें हमने बादाम एक पाव डालके अच्छे से फ्राई करना है, तमाम जो ड्राई फ्रोर्स हैं, आपने उनको अच्छे स होता है, उनका जो होता है, माइड जो होता है, वो बहुत ज़्यादा शार्प हो जाता है, उनको सर्दी नहीं लगती, नजला जुकाम से वह महफूस रहते हैं, यह अगर आप उनको सर्दी में बनाके बच्चों को देते हैं, हुद खाते हैं, तो इसमें बहुत बहुत फा बिल्कुल बारिक पौडर नहीं बना रहा है अगर आपके पास चौपर नहीं है तो आप इसको अमाम दस्ते में जो है वो धर्दरा कर ले इसको भी और वो बाकी जो गूद और महाने हम ने इसमें डाले उसको भी अब तकरीबर यहां में सो ग्राम हम लेगे घी और इसमें बाकी के तमाम ड्राइफरूट्स एक साथ आड़ कर देगे ठीक है बदाम जो होते है वो थोड़ा सा कलर छोड़ते है इसलिए उनको मैंने इकठा जो है वो रोस्ट रही किया तो बाकी साम को हम इकठा रोस्ट कर ल यह है जी आदा पाओ काजु लिया है आदा पाओ हमने इसे पिस्ता लिया है आदा पाओ अखरोट लिये है पचास क्राम इसमें बैलन के एसीड जो हरूजेए के होते हैं बेज वो और पचास क्राम कंदू के बीज ठीक है इस सब को भी आपने अच्छे से रोस्ट कर ले ना ठीक है दो से तीर मिट रोस्ट कर ले निया जैसे ही कलर चेर्ज होने लगे आपने फ्लेम बंद कर देनी है और इनको रूम टॉप प्रेचर पे आने के बाद आपने चौपर में धरदरा सा चौप कर ले ना अगर आपके प वो टेस्टी भी नहीं लगता दुक भी नहीं उसकी अच्छी आती और उसके जो होता है ना उसकी अफादेत होती है वो काफी हद तक कम हो जाती है तो यह हमने सबसे पहले महाने और जो गूत हमने चौप करके रखी थी ना धरतरी सी पीस के वो एट कर लिया उसके बाद ज आप हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है आपने यह चीज माइड में रखनी है कि यह तमाव चीजे आपने जो पाउडर इसमें एट की है यह जो यह खुश्क चीजे हैं आपने इनको पहले से अच्छे से मिक्स कर लेना है अगर आप इनको पहले से मिक्स नहीं करेंग कि जब भी आप LC बना रहे हैं ना ठीक है यहां आप को भी बना रहे हैं जैसा कि चावल की पिरिया बनाते हैं उसमें भी गुर डाला जाता है तो आपने क्या करना है जितनी क्वाटिटी होगी आपके पास material dry material होगा जितना भी total for example आपके पास 3 kg dry material है तो फिर आपने उससे हाफ से 100 ग्राम ज्यादा दस से 20 ग्राम ज्यादा लेना है अगर आपका जो हाफ 15-100 ग्राम जो है वह गुड़ लेना है ठीक है उसका अपने शीरा बना रहा है जैसे ही सारा गुड़ बेल्ट हो चाहे तो आपने हाथ पे उसका चिपकाना है अगर तो आपका head चिपक रहा है तो वो आपका शीरा done हो चुका है अगर नहीं चिपक रहा है तो आपका शीरा भी तक नहीं बना ये चीज़ आपने हिखाल रखना है इस चीज़ का ठीक है add that बाकि सारा process बहुत असार होता है लेकिन इन चीज़ों का बस आपने हिखाल रखना होता है कि जितना आपने dry material ready किया है उससे आपने half root डाल ले थोड़ा सा जो देसी घी रहा गया था वो मैंने इसमें add कर दिया देसी घी total इसमें 500 ग्राम चाहेगा ठीक है तो देसी घी मैंने इसमें add कर दिया है और जो हमने बनाया था गुड़ का शीरा वो हम इसमें add करना है तो आपने इस तरह नथार के add करना थोड़ी तेर उसको पढ़ा रहे रहे थे ताकि उसमें अगर कोई rate के जरात है वो नीचे बैठ जाए फिर अराम से आपने उसको इस तरह उपर उपर से डालेना है और नीचे से एक दू चमच अगर रह भी जाता तो उसको आप छोड़ दे सही होगा आप क्या करेंगे अपना आपने इसकी गरम-गरम की mixing कर ले लिए ठीक है इसको ठंडा होने का वेट नहीं करना पहले नमर पर आपने ना फटा फट से चमच ले कि इसकी mixing कर ले लिए गरम-गरम की तो क्या होता है बड़ी जबर्दस से mixing हो रहा थे है अगर ठंडा हो जाएगा तो फिर आपकी mixing नहीं होगी आपका जो मीठा है उस वो लेवल नहीं होगा सही हो गया अच्छा जी ये हो गया जी done कि देखे कितनी जबर्दस से इसकी mixing होगी है उसके बाद आपने ना इसको हेड में पकड़ के देखने है कि अगर आपका जो हेड है इसका temperature बरदाश कर सकते है तो आप फिर इसकी पिणिया बनाना स्टार्ट करते ठीक है क्योंकि ठंडे की पिणिया नहीं बनेगी और कोशिश करें कि आपने जो पहली दफ़ा बनाया है पहली दफ़ा में जो गरम है उसी में ही आप इसकी पिणिया बना ले अगर आप इसको दुबारा से गरम करती है तो थोड़ा सा इसका taste change हो जाता है ठीक है तो कोशिश आपने यही कर रही है कि पहले पिणिया बना ले अगर आप नहीं बना पाते फिर्स रेटेंब में तो आपने क्या करना है कि इसको फिर थोड़ा सा गरम कर ले रहे अगर प पिणिया मानगी थी यह मेरी और इस तरीके से अब आपने क्या करना है इनको आप स्टोर कर लें बॉक्स में डाले और इसको फिर्ज बे रखते और दो से तीन माता काव इनको असानी से खा सकते है ठीक है कुछ लोग बाहर भी रखते है तो आप कमेंट पैंड करता लेकिन मैं यही प्रेफर करूगी आप इसको फिर्ज बे रखें जब आपने इसको खा रही हो तो आप इसको एक दो घंटा पहले उतनी पिडिया बाहर निकाले और उसको खाले चाहे के साथ सर्व करें सर्दिया और इंजॉई करें वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें चै